आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पे। मैं रोहित आप सभी के साथ। मार्केट में कैसी ओपनिंग आप सभी को देखने को मिल सकती है, उसके पीछे का क्या लॉजिक होने वाला है, सब कुछ जानेंगे इसी वीडियो में, तो वीडियो को बिल्कुल पूरा देखते रहिए। अगर आपने अभी तक हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Telegram चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन किया है। बैंक निफ्टी के चार्ट को अगर आप देखोगे तो काफ़ी अच्छा चार्ट इस जगह देखने को मिल जाता है। सबसे पहले तो मैं आप सभी से बात करूं तो आप सभी का काफ़ी अच्छा रिस्पांस आ रहा है। और देखिए मार्केट में जो टारगेट मैं आप सभी को बताता हूं, जो लेवल मैं आप सभी को बताता हूं, काफ़ी लोग बढ़िया पैसा बना रहे हैं। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है कि आप लोगों को समझ में आता है जो लेवल मैं आपको बताता हूँ। देखिए मार्केट में सीखना काफ़ी ज़रूरी है। और जैसे कि देखिए मैं कल मैं आपको बता के गया था कि अगर मार्केट ऊपर की साइड ओपन होता है, यानी देखिए मार्केट इस लेवल के आसपास अगर ओपन होता है तो हम इस जगह सीई बाइंग नहीं करेंगे। मैंने आपसे देखिए कल साफ साफ बोला था कि अगर मार्केट ऊपर की साइड ओपन होता है तो हम सीई बाइंग नहीं करेंगे, हम सीई को इग्नोर करेंगे। और वहाँ से अगर आप देखोगे तो मार्केट में देखिए इस जगह आपको ओपनिंग देखने को मिली थी, यानी अगर मैं बात करूँ पैंतीस हज़ार तीन सौ के समथिंग ओपनिंग देखने को मिली थी। और बाज़ार खुलते ही देखिए मैंने क्या बोला है कि बाज़ार खुलते ही इस जगह देखिए गिरता हुआ दिखाई दिया। अब सोचिए जिन लोगों ने इस जगह सीई बाइंग किया होगा उनको कितना बड़ा लॉस देखने को मिला होगा। क्योंकि देखिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि मार्केट में ऊपर की साइड आपको बाइंग नहीं करना है, क्योंकि देखिए ऊपर की साइड कहीं ना कहीं एफ आई एस भी इस जगह सेलिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और वहाँ से अगर आपने देखा तो बाजार ने देखिए जो नीचे की साइड लो मारा है, यानी अगर मैं बात करूँ तो इस जगह चौंतीस हज़ार छः सौ के आसपास का लो मारा है। और मैंने कल आपको इसी सपोर्ट के बारे में बताया था कि मार्केट में कहीं ना कहीं एक अच्छा सा जो सपोर्ट है वो आपको यही देखने को मिलता है। अगर आपको सीई बाइंग करना है तो आप नीचे की साइड बाइंग कर सकते हो। और काफ़ी लोगों ने बाइंग किया, काफ़ी लोगों को अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला। देखिए मार्केट में अगर आप समझ कर देख कर काम करते हो, लेवल को देख के काम करते हो तो आपको प्रॉफिट होता है। और काफ़ी लोगों ने देखिए हमारी वीडियो बिल्कुल पूरा देखा तो उनको प्रॉफिट हुआ। इसी बात पे देखिए मैं बोलना चाहूँगा कि वीडियो को बिल्कुल लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और एंड तक बिल्कुल देखते रहिए। अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि मार्केट में ये आपका सपोर्ट था, ये सपोर्ट कैसे आया था इसको मैं आपको समझाता हूँ। ये सपोर्ट इसलिए आया था क्योंकि मार्केट में अगर आप देखोगे तो ये सपोर्ट देखिए कंटिन्यू बनता हुआ दिखाई दे रहा था। ये सपोर्ट देखिए कंटिन्यू आपको बनाता है, जो कि आपको मैं एक जगह दिखाना चाहूँगा। इक्कीस तारीख को कोई ये सपोर्ट था, बाईस तारीख को भी था ये सपोर्ट था, तेईस तारीख को भी देखने को मिला था और चौबीस को भी देखने को मिला। यानी अगर आप कंटिन्यू देखोगे तो यहाँ पे देखिए कंटिन्यू आपको इस लेवल के आसपास ये सपोर्ट देखने को मिल रहे थे। ऊपर की साइड देखिए मैंने आपको रजिस्टेंट बताया था, जहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये आपका रजिस्टेंट बनता हुआ दिखाई दिया था। यानी जो आपकी ओपनिंग हुई और ओपनिंग होने के बाद जो आपका सपोर्ट टूटता है वो आपका रजिस्टेंट हो जाता है। जैसे कि अगर आप देखोगे तो मार्केट में देखिए तेईस तारीख को आपका जो सपोर्ट था, ठीक है, मार्केट ने तेईस तारीख के बाद चौबीस तारीख को इस सपोर्ट को तोड़ा और यहाँ से एक बड़ी सेलिंग आपको देखने को मिली बाजार के अंदर। फिर उसके बाद देखिए बाजार इसके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था लेकिन नहीं जा पा रहा था। क्यों नहीं जा पा रहा था? क्योंकि मार्केट में जितने भी लोग इस जगह फंसे थे, जितने भी लोगों ने इस जगह सेलिंग की है, वो इसको ऊपर जाने नहीं देंगे। अब मान लीजिए कि जिन लोगों ने देखिए यहाँ पे सौ रुपये का बाइंग किया, मान लीजिए कोई ने अभी तक हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Telegram चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। निफ्टी बैंक निफ्टी के कॉल इस जगह आप सभी को दिए जाते हैं, बिल्कुल फ्री में आपको दिए जाते हैं और साथ ही साथ आपको लाइव चार्ट भी इस जगह दिया जाता है। काफ़ी अच्छे पोजिशनल कॉल भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं।
देखिए इस जगह कॉल बाइंग किया, सौ रुपये का कॉल बाइंग किया इस जगह, ठीक है, गिर के मार्केट नीचे की साइड आ गया और उसके कॉल की प्राइस इस जगह पचास रुपये हो गई, पचास रुपये हो गई। फिर जब बाजार इस जगह से एक तेज़ी देखने को मिली और बाजार ऊपर की साइड गया तो उनका जो प्राइस आया, यानी इनका वापस इस जगह प्राइस आया। देखिए मार्केट में पूरा प्राइस तो नहीं आया, लेकिन जो पचास से नब्बे रुपये के आसपास प्राइस आया तो उन लोगों ने फिर से यहाँ पे सेलिंग किया। काफ़ी लोग होते हैं कि भाई ठीक है मेरा लॉस हो रहा था, वो लॉस रिकवर हो गया तो मैंने एक जगह बेचा। तो जब जब मार्केट अपने प्राइस पे जाएगा तो वहाँ से इसमें एक सेलिंग आपको देखने को मिलेगी, सिंपल सी बात है। अब इसमें जो हमको अब बेसिक चीज़ें आपको पता होना चाहिए कि अब इसमें क्या सपोर्ट है। अब इसका सपोर्ट अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको बाजार देखने को मिलेगा। ये वाला जो लेवल है ना, ये देखिए ये लेवल बाजार काफ़ी समय से देखिए इसमें कंसोलेट करता हुआ दिखाई दिया। जैसे कि मैं आपको बड़ा करके दिखाऊंगा, देखिए इस चीज़ को यहाँ पे देखिए आपका डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि बाजार काफ़ी समय तक, देखिए बाजार में जो गिरावट आपको देखने को मिली उसके बाद देखिए बाजार काफ़ी समय तक एक रेंज में काम करता हुआ दिखाई दिया। मैं हमेशा बोलता हूँ कि मार्केट जब भी रेंज में है, यानी ऊपर की साइड सेलिंग, नीचे की साइड बाइंग, ऊपर की साइड सेलिंग और नीचे की साइड बाइंग, फिर मार्केट जिस तरफ भी जाता है, यानी ऊपर की साइड भी जाता है या नीचे की साइड जाता है, तो उसके हिसाब से काम कीजिए। और मार्केट में देखिए इस जगह अगर आप देखोगे एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला। जिन लोगों ने इस जगह सी बाइंग किया होगा उनको भी प्रॉफिट देखने को मिला। देखिए अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है, ऐसा नहीं है कि अगर आप देखोगे चौंतीस हज़ार आठ सौ से लेके बाजार ने जो ऊपर की साइड हाई मारा है वो कहीं ना कहीं देखिए अगर मैं बात करूं पैंतीस हज़ार सौ के आसपास का हाई मारा है, यानी अगर मैं बात करूं कहीं ना कहीं देखिए इस जगह तीन सौ पॉइंटों के आसपास का प्रॉफिट हुआ है। तो प्रॉफिट अच्छा होता है लेकिन चीज़ों को समझना है, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब मार्केट कल कैसे काम कर सकता है उसको अपन समझते हैं। तो वहाँ के लिए देखिए सबसे पहले तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि अब मार्केट में ऊपर की साइड ये आपका रजिस्टेंस है, ये वाला आपका रजिस्टेंस है, ये देखिए, और नीचे की साइड अगर आप देखोगे तो नीचे की साइड आपका ये सपोर्ट है।
ये वाला, ठीक है। यानी अगर मैं बात करूं मार्केट अगर नीचे की साइड ओपन होता है गलती से, अभी कहाँ पे क्लोजिंग दी है इसने, अभी क्लोजिंग दी है इस प्राइस के आसपास, ठीक है। अगर मार्केट गलती से इस जगह ओपन हो जाता है, देखिए जी आपका ओपन हो गया, तो यहाँ पे आपको देखना है कि बाज़ार आपका इस जगह छत्तीस हज़ार छः सौ, देखिए मैं क्या बोल रहा हूँ आपसे, छत्तीस हज़ार छः सौ के नीचे नहीं जाना चाहिए। अगर मार्केट ने इस जगह ओपनिंग दी और नीचे क्लोजिंग नहीं होना चाहिए, अगर नीचे क्लोजिंग नहीं होती और इसी जगह देखिए कंसोलिडेट करके फिर एक ब्रेकआउट देता है, जैसे कि इस जगह दिया, देखिए अभी मैंने आपको बताया था ये कंसोलिडेट किया है, ये किया है कंसोलिडेट, और फिर उसके बाद एक ब्रेकआउट देता है, तो हम इस जगह सीई बाइंग कर सकते हैं। क्या बाइंग कर सकते हैं? सीई बाइंग कर सकते हैं। कंडीशन बस इतना सा है कि अगर मार्केट नीचे की साइड ओपन होता है तो यहाँ पे देखिए कंसोलिडेट करना चाहिए, यानी मार्केट इस जगह कुछ समय बिताना चाहिए, यहाँ पे समय बिताएगा फिर उसके बाद एक ब्रेकआउट देगा तो मार्केट में तेज़ी आपको देखने को मिलेगी। अब यहाँ पे दो चीज़ें आपकी क्लियर हो जाती है। अभी चौंतीस हज़ार नौ सौ पे, तो मार्केट अगर इस जगह तीन सौ पॉइंट नीचे ओपन होता है तो यहाँ पे आपका एसएल छोटा हो जाएगा, एसएल छोटा होगा तो आपका लॉस कम होगा, और लॉस कम होगा तो आपके प्रॉफिट होने के ज़्यादा चांस है। अगर आपका लॉस कम हुआ तो प्रॉफिट होने के ज़्यादा चांस है। अगर मार्केट में देखिए काफ़ी लोग गलती क्या करते हैं कि ऊपर की साइड एक जगह बाइंग करते हैं, जो कि मैं आपको बिल्कुल गलत है तरीका, और नीचे की साइड आप सेलिंग करते हो, नीचे की साइड आप पीई बाइंग कर सकते हो, जो भी आपका गलत तरीका है। तो मार्केट को लेवल देख के काम कीजिए। अगर मार्केट इस जगह आपका देखिए चौंतीस हज़ार छः सौ पर मिलता है तो यहाँ पे आपके टारगेट होंगे, पहला टारगेट चौंतीस हज़ार सात सौ का, दूसरा टारगेट आपका होगा इस जगह चौंतीस हज़ार आठ सौ का, और तीसरा टारगेट होगा आपका चौंतीस हज़ार नौ सौ पचास का। ये टारगेट आपको देखने को मिलेंगे अगर मार्केट नीचे ओपन होता है तो। देखिए अब मैंने आपको ये तो बता दिया है कि भाई सीई कहाँ पे बाइंग करना है। अब बात करते हैं पीई कहाँ पे बाइंग करना है। तो उसका देखिए लॉजिक मैं आपको बताता हूँ। मार्केट ने आपने देखा है कि मार्केट का देखिए जे वाला आपका लेवल था, जो मार्केट ने देखिए पूरा इसको कवर किया, यहाँ पे आपको दिखाई देगा, लेकिन ये फुल कवर नहीं किया। अगर आप देखोगे तो अभी भी ऊपर का साइड का गैप है, ठीक है, इस जगह गैप आपको दिखाई दे रहा है। तो मार्केट में देखिए अब आपको एक चीज़ समझना है कि नीचे का जो गैप था वो मार्केट ने इस जगह फिल किया है। नीचे के गैप को देखिए मार्केट फिल कर चुका है, और मार्केट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक सपोर्ट लेते हुए दिखाई दे रहा है। अगर मार्केट इस जगह देखिए कहीं ना कहीं सपोर्ट लेके ऊपर की साइड देखिए जंप देता है, यानी इस पॉइंट के ऊपर देखिए जंप देता है, जो कि पैंतीस हज़ार के ऊपर अगर बाजार निकलता है तो इसके आसपास भी हम सीई बाइंग कर सकते हैं, जो कि आपको दिखाई दे रहा है। इसके लेवल के आसपास भी हम सीई बाइंग कर सकते हैं। और पीई बाइंग करने का अब जो सही तरीका है वो ऊपर है, बहुत ज़्यादा ऊपर है, यानी पैंतीस हज़ार छः सौ, पैंतीस हज़ार छः सौ पे आपको सोचना चालू करना है, और आपको जो शॉर्ट करना है वो पैंतीस हज़ार आठ सौ पे करना है, ठीक है। यानी जो पीई बाइंग करना है वो पैंतीस हज़ार आठ सौ पे आपको बाइंग करना है। अगर पैंतीस हज़ार आठ सौ पे अगर बाज़ार आपको मिलता है तो इस जगह हम
पीई बाइंग कर सकते हैं। अब करंट प्राइस से अगर आप देखोगे कितना ऊपर बोला है मैंने, हज़ार पॉइंट ऊपर, हज़ार पॉइंट आपको ऊपर बोला। अब मैंने ऐसा क्यों बोला है? क्योंकि भाई हमको ज़्यादा रिस्क नहीं चाहिए, हमको बड़ा लॉस नहीं चाहिए, हम छोटे लॉस में खुश हैं, लेकिन हमको जब बड़ा प्रॉफिट मिलेगा तो हम उसको लेने की कोशिश करेंगे। अगर बाज़ार आपको देखे इस जगह ऊपर की साइड मिलता है पैंतीस हज़ार आठ सौ के समथिंग मिलता है, पीई बाइंग कीजिए। बस कंडीशन इतना है कि जो आपका पैंतीस हज़ार आठ सौ का लेवल है उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं देना चाहिए मार्केट में, उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं देना चाहिए पंद्रह मिनट की कैंडल। अगर इसके ऊपर निकल जाता है तो हम पीई बाइंग नहीं करेंगे, अगर इसके ऊपर नहीं निकलता है तो हम हंड्रेड वन परसेंट इस जगह पीई बाइंग करेंगे, हंड्रेड वन परसेंट। ठीक है, कंडीशन आप समझो और देखिए लेवल को बिल्कुल ध्यान से समझो। फिर हमारे जो टारगेट होंगे वो पैंतीस हज़ार छः सौ, दूसरा टारगेट होगा पैंतीस हज़ार पाँच सौ और तीसरा टारगेट होगा इस जगह पैंतीस हज़ार तीन सौ। यानी अगर मैं टोटल टारगेट की बात करूं तो 500 पॉइंट के टारगेट होंगे। अब मैं फिर से एक बात समझा देता हूं आपको, पैंतीस हज़ार छः सौ पे हमको सोचना चालू करना है पीई बाइंग करने का, पैंतीस हज़ार आठ सौ पे हमको पीई बाइंग करना है। कंडीशन इतना है कि आपका पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार आठ सौ के ऊपर मार्केट नहीं क्लोज होना चाहिए, जो कि मैंने आपको बताया। अगर उसके ऊपर क्लोज नहीं होता पंद्रह मिनट की कैंडल में तो हम इस जगह पीई बाइंग कर सकते हैं। टारगेट मैंने आपको इस जगह बताई दिए हैं। देखिए अगर आपने वीडियो बिल्कुल पूरा देखा है तो आपको सभी लेवल मैंने आपको बता दिए हैं काफ़ी अच्छे तरीके से। अब मैं आपको बता देता हूं कि नई तेज़ी और नई मंदी आपको कहां से देखने को मिलेगी। तो नई तेज़ी का जो लेवल है वो देखिए पैंतीस हज़ार दो सौ के ऊपर का है। नई तेज़ी आपको इस जगह तक देखने को मिलेगी और ये तेज़ी आपको कंटिन्यू पैंतीस हज़ार छः सौ तक देखने को मिलेगी, यानी आपको चार सौ पॉइंट इस जगह देखने को मिलेगी। नई मंदी जो आपको देखने को मिलेगी वो नई मंदी आपको देखिए इस जगह चौंतीस हज़ार आठ सौ के नीचे देखने को मिलेगी। उसका लेवल मैंने आपको बता दिया, यानी इसके नीचे आपको मंदी देखने को मिलेगी, इसके ऊपर आपको तेज़ी देखने को मिलेगी और टारगेट आपका जे वाला होगा। अगर वीडियो अच्छा लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।